नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS18 India, आपके साथ मैं हूँ रवि ठाकुर। कोरोना के नए वेरिएंट Omicron से पूरी दुनिया डरी हुई है। हर गुजरते दिन के साथ इस नए वेरिएंट के केस अलग-अलग देशों में सामने आ रहे हैं। चिंता की बात यह है कि यह वेरिएंट कोरोना के डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक है और यही वजह है कि पूरी दुनिया में इसको लेकर अलर्ट जारी हो गया है। इसी वजह से कई देशों में आपातकाल और नई पाबंदियों का दौर भी शुरू हो गया है। इसी से जुड़ी पांच तस्वीरें आपके सामने। पहली तस्वीर में दुनिया भर में मचे हड़कंप की तस्वीर है। दूसरी तस्वीर, भारत सरकार ने इस वायरस से निपटने के लिए नए दिशा निर्देश जारी कर दिए। तीसरी तस्वीर मुंबई की है, जहां दक्षिण अफ्रीका से लौटा एक शख्स कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। यह चिंता की बात है जिसकी वजह से वहां हड़कंप मच गया। चौथी तस्वीर न्यूयॉर्क की है, जहां 15 जनवरी के लिए आपातकाल लागू किया गया है। और पांचवी तस्वीर इजराइल की है, जहां Omicron का एक मरीज सामने आने के बाद तमाम सीमाएं जो हैं वो सील कर दी गई हैं। इसी बीच मुंबई के नजदीक डोंबिवली में दक्षिण अफ्रीका से लौटा एक शख्स कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। कोरोना का मरीज मिलने के बाद मुंबई में दहशत है। स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक उस आदमी की जांच की जा रही है। मरीज का सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए मुंबई भेजे जाएंगे और रिपोर्ट आने के बाद ही यह साफ हो पाएगा कि वो कोरोना के किस वेरिएंट से संक्रमित है। फिलहाल इस मरीज को नगर निगम के आइसोलेशन रूम में रखा गया है। नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी के मुताबिक मरीज के भाई की रिपोर्ट नेगेटिव आई है और कल उसके परिवार के दूसरे सदस्यों की जांच भी की जाएगी। तो ये यहां पर चिंता की बात है। दक्षिण अफ्रीका से लौटा एक शख्स जो मुंबई पहुंचा है डोंबिवली इलाके का, उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हालांकि अभी इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है कि यह शख्स जो कोरोना पॉजिटिव हुआ है इसमें नया वेरिएंट है या पुराना वेरिएंट है। अभी जीनोम सीक्वेंसिंग होगी, उसके बाद ही इसकी पुष्टि हो पाएगी कि क्या भारत में नए वेरिएंट ने दस्तक दी है या फिर नहीं। इन सब के बीच मुंबई के नजदीक ठाणे के भिवंडी इलाके में मौजूद मातोश्री नाम के एक वृद्धाश्रम में सड़सठ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना पॉजिटिव मिले लोगों में बासठ लोग बुजुर्ग हैं और बाकी पांच लोग वहां काम करने वाले कर्मचारी और उनके परिवार के लोग हैं। चिंता की बात यह है कि कोरोना पॉजिटिव पाए गए सभी बासठ बुजुर्गों को टीका लगाया जा चुका है। फिलहाल सभी लोगों को जिला अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है।
तो कोरोना का नया वेरिएंट Omicron कई देशों तक पहुँच चुका है। आइए हम आपको ग्राफिक्स के जरिए यह समझाने की कोशिश करते हैं कि अब तक किन किन देशों तक Omicron दाखिल हो चुका है। ये मैप देखिए, दक्षिण अफ्रीका सबसे पहले नया वेरिएंट यहीं पर आया, 22 मामले कल तक सामने आ चुके थे। बोत्सवाना, नामीबिया, जिम्बाब्वे, वहीं इजराइल में एक मामला आया है और तमाम सीमाएँ सील कर दी गई हैं। हांगकांग में भी इस नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी है जिसका नाम है Omicron. ब्रिटेन में दो मामले आ चुके हैं, इटली में भी इस नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी है और जर्मनी में भी। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें, यहां पर भी Omicron का खौफ शुरू हो गया है। राहत की बात यह है कि भारत में अभी तक इस नए वेरिएंट का कोई मामला सामने नहीं आया। यही वजह है कि अब चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, सभी सावधान हो गई हैं, सतर्क हो गई हैं और रणनीति बनाना शुरू कर दिया है। दक्षिण अफ्रीका समेत अफ्रीका के कई देशों में मिले कोरोना वायरस के नए वेरिएंट Omicron ने भारत समेत दुनिया भर के देशों की चिंता बढ़ा दी है। इस बीच स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना, कोरोना पर नई गाइडलाइंस जारी की हैं, जिसके मुताबिक 1 दिसंबर से भारत आने पर 7 दिन का क्वारंटीन जरूरी होगा। साथ ही पोर्टल पर आरटीपीसीआर रिपोर्ट डालनी होगी। इतना ही नहीं, यात्रियों को पिछले 14 दिन की यात्रा के बारे में भी जानकारी देनी होगी। सरकार ने दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील, चीन, न्यूजीलैंड, इजराइल और यूके समेत यूरोप के कई देशों से आने वाले यात्रियों के लिए खास नियम जारी किए हैं। तो सावधान, सतर्कता बरतना बहुत जरूरी है। कोरोना के खतरनाक वेरिएंट सामने आने के बाद हालात को देखते हुए गृह मंत्रालय सतर्क है और संबंधित एजेंसियों को आदेश जारी कर दिए गए हैं कि प्रभावित देशों से आ रहे यात्रियों पर खास नजर रखी जाए। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर बाहर से आने वाले यात्रियों की जांच हो और जीनोम सीक्वेंसिंग के खास इंतजाम किए जाएं। गृह मंत्रालय ने एयरपोर्ट पर कोविड टेस्ट प्रोटोकॉल को और ज्यादा बढ़ाए जाने की बात भी कही है। इसके साथ ही स्वास्थ्य मंत्रालय भी अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने नए वेरिएंट को लेकर सभी राज्यों को लेटर लिखा है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने सभी राज्यों से विदेश से आने वाले यात्रियों की जांच करने के निर्देश दिए हैं। नए वेरिएंट Omicron प्रभावित देशों से आने वाले यात्रियों की स्क्रीनिंग और उन पर खास नजर रखने की बात भी कही गई है। कोरोना के नए वेरिएंट Omicron के बढ़ते खतरे को देखते हुए दिल्ली सरकार भी चौकन्नी है। नए वेरिएंट को लेकर दिल्ली में आज डीडीएमए की एक बड़ी बैठक होने वाली है। उपराज्यपाल अनिल बैजल ने आज हाई लेवल बैठक बुलाई है, जिसमें कोरोना की वर्तमान स्थिति और तैयारियों पर चर्चा होगी। इस बैठक में कोरोना एक्सपर्ट और उड्डयन मंत्रालय के प्रतिनिधि भी मौजूद रहेंगे। वहीं मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखकर प्रभावित देश से आने वाले हवाई जहाज को रोकने का आग्रह किया है।
कोरोना के नए वेरिएंट Omicron के बढ़ते खतरे पे महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने मंत्रियों, अधिकारियों और राज्य के सभी जिलों के डीएम के साथ एक अहम बैठक की। इस बैठक में मुख्यमंत्री ने चेतावनी देते हुए कहा कि महाराष्ट्र के लोग अगर लॉकडाउन नहीं चाहते हैं तो उन्हें कोरोना के नियमों का पालन करना होगा। वहीं मुख्यमंत्री ने विदेश से आने वालों पर कड़ी निगरानी रखने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने अधिकारियों को मास्क ना लगाने और भीड़-भाड़ करने वाले लोगों पर कार्रवाई करने को कहा है। साथ ही नए वेरिएंट को लेकर ऑक्सीजन से लेकर दवा और बेड की उपलब्धता सुनिश्चित करने के भी निर्देश दिए हैं। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट Omicron के खतरे को देखते हुए इजराइल ने विदेश से आने वाले सभी यात्रियों के लिए अपनी सीमाएं बंद कर दी है, नाकेबंदी कर दी है। दो दिन पहले यानी 26 नवंबर को इजराइल में Omicron variant से संक्रमित पहला मामला सामने आया था, पहला मरीज मिला था। इसके बाद इजराइल ने फौरन कई दक्षिण अफ्रीकी देशों के यात्रियों पर रोक लगा दी थी। इजराइल में नाकेबंदी कर दी गई है, एक मरीज मिला था। उसके बाद इजराइल ने गाइडलाइंस जारी कर दी हैं, उसकी तमाम सीमाएं जो हैं वो सील कर दी गई हैं, बाहर से आने वाले तमाम यात्रियों पर बैन लगा दिया गया है। सिर्फ एक मामला अभी इजराइल में सामने आया है। चौकन्नी और वहां पर जिस तरह से सरकार नजर आ रही है, ऐसे ही कदम दूसरे देशों को भी उठाने होंगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की बात करें, जर्मनी की बात करें, ब्रिटेन की बात करें, वहां पर भी नए वेरिएंट के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। कोरोना के बदलते वेरिएंट की वजह से पूरी दुनिया खौफ में, और यह पहली बार नहीं है जब कोरोना के बदलते वेरिएंट ने दुनिया में कहर बरपाया हो, बल्कि इससे पहले भी अलग-अलग देशों में कोरोना के कई बदलते वेरिएंट मिले हैं, जिनमें सबसे नया Omicron variant इसी महीने दक्षिण अफ्रीका में मिला था और इसकी वजह से अब पूरी दुनिया में चिंता बढ़ गई है। जबकि इससे पहले 2020 के आखिर में भारत में कोरोना का डेल्टा वेरिएंट मिला था और इस वेरिएंट ने किस कदर कहर बरपाया था यह किसी से छिपा नहीं है। कोरोना का एक और वेरिएंट 2020 के आखिर में ब्राजील में मिला था और इस वेरिएंट को गामा नाम दिया गया था। और 2020 की शुरुआत में ही दक्षिण अफ्रीका में मिले कोरोना के बीटा वेरिएंट ने भी जबरदस्त दहशत मचाई थी, जबकि कोरोना का अल्फा वेरिएंट 2020 के आखिर में ब्रिटेन में मिला था और 2021 की शुरुआत में कोलंबिया में कोरोना का म्यू वेरिएंट मिला था, जबकि 2020 के आखिर में पेरू में कोरोना का लैम्डा वेरिएंट पाया गया था। तो यह पहला मौका नहीं है जब कोरोना के नए वेरिएंट सामने आ रहे हैं। लैम्डा, बीटा, गामा ये सभी आ चुके हैं और सब जानते हैं कि किस तरह से डेल्टा वेरिएंट ने भारत में कहर बरपाया था, अपनों को खो दिया था इस वेरिएंट की वजह से।